नमस्कार बड़ी खबरपल बड़ी और सार्तक पहस के साथ हम लेकर हाजिर है पांच की पंचायत मैं हूँ आपके साथ रीमा पराशर प्रधान मत्री नरिंद मोदी आज अपने संसदिय शेत्र वारा नसी में थे और वारा नसी तो वो जाते ही रहते हैं क्योंकि वहां के सांसद हैं और बतौर सांसद भी वो लगातार अपनी कंस्टुएंसी का दौरा करते हैं उसके हालातों का जैजा लेते हैं और लगातार व उन्होंने कहा था कि जब वो वारणसी गए थे अपनी निया यात्रा के दौरान तब उन्होंने देखा कि किस तरह से वहाँ पर युबा नशे में लिप्त हैं और विक्सित भारत जिसकी बात की जा रही है वो सब बेमानी है लेकिन उसी का जवाब प्रधान मंत्री ने आज दो टुक तरीके से दिया प्रधान मंत्री ने बताया कि किस तरह से यूपी की जन्ता को इस तरह से इस तरह के शब्दों के साथ बरकलाया जा रहा है उनकी इंसल्ट की जा रही है और इसका जवाब निल बटे सन्नार्टा यानि की जमानत जब्थ होगी जो अलाइंस हुआ है उसकी ये बात प्रिधान मंतरी ने आज कही जाती पर भी बात कही जाती गत जनगर्णा पर भी उन्होंने कहा लेकिन इस सब के जवाब में बहुत सारी ऐसी बाते हैं जो कि इंडी अलाइंस को लेकर सामने आ रही है क्योंकि अखिलेश यादव के साथ एक तरीके से कॉंग्रेस का गटबंदन हो गया है ऐसा दावा किया जा रहा है और साथ ही दिल्ली में भी ये कहा जा रहा है कि आमादमी पार्टी के साथ भी जो कुछ सीटों को लेकर के तालमिल नहीं हुआ है वो भी जल्दी से हो जाएगा तो इस सब के बीच जारा आज ह है उसके पीछे की रणनीती क्या है सबसे पहले प्रिधान मंत्री के वो बयान सुनते हैं उसके बाद लॉटेंगे करें के उराज परिवाद ने क्या कहा है और काची की दर्थी पर आके कह रहे है काची के नवजवान यूपी के नवजवान नशेडी है यह कैसी भाचा है भाई मोदी को गाली देटे देटे उसा इन्हों ने दो दसक बिता लिये लेकिन अब इश्वर रुपी जनता जनादन पर यूपी के नवजवानों पर ही यह लोग अपनी फरस्ट्रेशन निकाल रहे हैं जिनके अपने होस ठिकाने नहीं है वो यूपी के मेरे काची के पच्चों को नशेडी कह रहे हैं इसको काची और अयोध्या का नया स्वरूप बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा आप देखिए अपने भाशनों में राम मंदिल को लेकर कैसी कैसी बाते करते हैं कैसी कैसी बातों से हमले करते हैं मैं नहीं जानता था कि कॉंग्रेस को प्रभूश्री राम से इतनी नफ्रक है यह लोग जानते नहीं कि पनारत हो यहां सब घुरु हो यहां किंडी कड़बंदन के पैतरा ना चली पनारत नहीं पूरे यूपी के पता हो माल वही है बेकिंग नहीं है इस बार तो इनको जमानत बचाने के लिए ही बहुत संगर्ष करना पड़ेगा कि अमारे देश में जात्री के नाम पर उपसाने और उन्हें लराने में बड़ोसा रखने वाले इंडी गटवंदन के लोग दली वन्चित के हिद्धी योजराओं का फिरोद करते और सच्चा ये हैं कि लोग जात्री की भ्राय के नाम पर अपने परिवार के स्वार्षी राज़ी दिए तो ये तो बात हुए प्रिधान मंत्री की जो उन्होंने वारर नसी से बिगुल फूका लेकिन जरा उस बयान को भी एक बार आपको दिखा देते हैं जिसको लेकर इतना बवाल मचा हुआ है राहूल गाधी ने क्या कहा था एक बार वो बयान सुनते हैं उसके बाद मैं मैं मानों का पारिशे कराती हूँ तो यही वो बयान था राहूल गांधी का जिसको लेकर प्रधान मंत्री आज काफी जादा नाराज दिखे काफी आग बबुला दिखे और कुछ बातों पर सवाल भी उन्होंने खड़े कि क्या उत्तर प्रदेश की जो इमेज बनाने की कोशिश हो रही है क्योंकि राहूल भी जो सांसद थे पहले वो उत्तर प्रदेश से थे राय बरेली से उनकी माता जी आनि सोनिया गांधी साल उस साल से सांसद रही है और पुछ तैनी एक तरीके से उत्तर प्रदेश से जुड़ा आव रहा है गांधी परिवार का कॉंग्रेस पार्टी का लेकिन उसके बाव पार्टी के प्रवक्ता है हमारे साथ तारिक खान साब जुड़ेंगे जो की समाजवधी पार्टी के प्रवक्ता है इसके लावा कुछ ही पलों में हमारे साथ विश्नु पार्थक जी भी जुड़ेंगे जो की आम आदमी पार्टी के नेता और उनसे हम समझने के कुशिश करने आमादमी पार्टी के बारे में लेकिन जरा मैं जोती जी आज आप ही से शुरुवात करना चाहूंगी यह जो नसेडी वाला जो बयान रहा जिसको लेकर आज प्रधान मंत्री ने पलटवार कहा है क्या उत्तर प्रदेश और खासकर वारण असी का हर युवा आज की आना पढ़ जाता है कि मुझे तो अब लगता है कि मुझे बनारस बार बार आना पढ़ेगा क्यों प्रधान मंत्री जी आप वहां के मेंबर ऑफ पारल्यामेंट हैं आपको यह एहसास अभुआ कि आपको बार बार आना पढ़ेगा आपको आपको तो हर बार वहां रहना च चाहिए आपको तो वहां हर बार बीएच्चु में जो कांड हुआ महिलाओं के लड़कियों के साथ उस पर आपको बात करना चाहिए आपको तो हर बार वहां पर ये बात करना चाहिए कि पेपर लिख हो गए आपको तो हर बार बात करना चाहिए कि पुलिस में जो भरतियां ह हो रही है उसके paper लिख हो गए आप कैसी बात कर रहे हैं आप प्रधान मंत्री हैं आपको तो हमेशा वहां रहना चाहिए आपको तो second second का सुध लेना चाहिए और आप कहते हैं कि मुझे तो लगता है कि बार बार आना पढ़ेगा ऐसा सर्मनाक प्रदान मंत्री हमारे देश के प्रदान मंत्री जो मेंबर अफ परलेमेंट है उस जगह के उनको आइस तरह की बाते करना पढ़ रहा है क्यों भाई इस तरह की बाते के वाल और राहुल गांधी के भारत जड़ो नया यात्रा का ये हतासा है। प्रदान मंत्री पर आप ने बात कहीं कि वारा नसी उनको बार बार जाना चाहिए वही रहना चाहिए क्या बत और सांसद सिर्फ ये नरेंद्र मोधी का ही करतव वह है कि वो अपनी कंस्ट्वेंसी में रहे राय बरेली और जब राहुल गांदी अमेठी में थे या फिर की अभी हम राहुल गांदी की बात करें वायनार की तो भी इसका दो फिर डेटा निकलवा लेना चाहिए कि कितनी बार सोनिया गांदी गए राहुल गांदी अपनी कंस्ट्वेंसी और बाकी के सांसद आपके जाते रहें या किसी के भी क्योंकि आप तो सीधे तोर पर इस बात पर हमला कर रहे हैं कि उनको वहीं रहना ही चाहिए वारण असी मैंने नहीं कहा कि उनको हर सकेंड का सु जाता है इस घटना के लिए वहां जाते हैं एक आदमी का मिर्तियू राहूल गांदी कॉंग्रेस पार्टी के लिए कितना इंप्रटेंट है और आप बात कहते हैं वहां तो लास वहां तो गंगा में लासे लासे बाह रही थी कुछ साल पहले आप उसका ध्यान है क्या पतेश की बात कह रहा हूं मैं कहा रहा हूं कि उत्तर प्रदेश जहां आपका डवल इंजन की सरकार है जब यहां रहूर की इतने रहूर है citizen देखी जवुबर ऑन जिए जो बात प्रधान मंत्री ने कही उसके जवाम को पाड़ी का कहना है कि प्रधान mejorkas Varanas जाना चाहिए हाला कि जोती जी वैसे मेरा सवाल ये भी था कि नसेडी शब्द का इस्तिमाल किया है वहां के युवाओं के लिए क्या वो सही था या नहीं उसका आपने जवाब नहीं दिया लेकिन मैं जरा पहले धनांजे जी का रूख करूंगे फिर आगे बढ़ते हूं जोती जी जवाब देंगे तो क्या देंगे राहूल गांधी राहूल पढ़कर जैसे तैसे करने लगे प्रसंद कुछ ऐसे प्रधान मंत्री को जाना चाहिए बना रहा है लेकिन राहूल गांधी अमेटी से चले गए अमेटी से चले गए जनता के बीच से चले बिदा हो ग समझते हैं तुलसी आसो रही मोरश खान ओ या जो कोई भी रवीदास को आज नमन के प्रदाहन मंत्री ने यह नरेन्द्र दावोदर दासु समाज के लिए जीवन का छणण पल पल एक चणण समाज जीवन के लिए समर्पित है वहीं राहुल गांदी नानी के घर जाते ही जाते यहां से बिदाद किस्थिति में आ गए और आज कर लोग घूमना शुरू किये हैं भारत से बहुत सत्ता प्राप्ति की आस में राहूल गांदी यहां वाँ जुनाव चुनाव की चुनाव इस चुनाव 24 चुनाव 23 सब्सक्राइब कर दोग है और चौबिस घंटे आठो पहर अहरनी सेवा में है जीवन का चणचण समाज जीवन का पलपल हम लोग उने समाज के लिए समर्पित कर रखा है राहूल बाबा का समाज के नया नया घूमना एक नया आपके लिए कुछ नहीं बात हो सकती है तरह लोड़ा जीवन पर इसी परिवार में रहे हैं गाहं गरीब किसान व अजवान के परिवार करें हैं इसलिए फेरा прекर वेश्य को समस्ते हैं इसलिए प्रधानमंतिण नहीं वूदी ने सब दिया है गरीब ऑअ नयाय आपने आत्रा करने चलें आपकी पिडियोंक्त पे ज देश के युवाओं का अपमान कर रहे हैं, यूपी के युवाओं का अपमान कर रहे हैं, आप उने सेड़ी बता रहे हैं, कि डांस कर रहा हुआ, आपने सदी के महानाय का अपमान की, आमिताब बचन को कहा कि नाच रहे हैं, एस्वरे राय को कहा, उनकी उनकी पत्नी और एस लेकिन जोती जी फिर मैं लॉटकर एक बार इस मुद्दे पर आती हूं जिसको आपने डग किया था नसेड़ी कहना उत्तरप्रदेश की युवाओं का अपमान है या नहीं है मैं कहा कि जब प्रधानमंति गारेंटी की बात करते हैं तो उस गारेंटी जी ये बात आपको उस परिपेक्ष में कहें आपको उस परिपेक्ष। समझना होगा। उस परसके ना कि नौकरी की बोले थे आप दीजिये। आप अगर वो नहीं देंगे तुए इधर भटकेंगे उधर बटकेंगे आप मोधी की guarantee का क्यát मतलव है मोधी का guarantee का मतलव है किसानों को गुले 앞से मारणा क्या नाच्चाहर क्या महिलाओं के साथ अत्या शौप कर रही है तो यह इनकी दवरेंगे दिया कौर रही है तो योगी सदह कुर हो रहा है तो है क्धशन मैंூ इसमें प्रॉब्लम क्या है आपको अगर विपक्स के नेता यह बोलते हैं अगर कोई बात आपको सुझाव देते हैं तो आप उसको मनें वह सुझाव नहीं था मैं आपको करेक्ट कर दूँ आपने शायद राहूल जी का अपने नेता का पूरा बयार नहीं सुना उन्होंने क अब आप पुलिस की नौकरी के नौकरी लिख कर देंगे और जो टीचर बनने के पेपर को लिख कर देंगे तो जो भटक रहें तो आपके डवल इंगें सरकार है ना तो क्यों नहीं आप उस पर जाज बठाते हैं आप दिख्वाइए ना आप पेपर लिख बंद करना करवाईए जिस तरह आप घर को उजार दे रहे हैं मैं समय सकती हूँ इसका जवाब तारिक जी से लेना चाहूंगी तारिक जी क्योंकि आपकी पार्टी तो उत्तर प्रदेश की पार्टी है और अजयराय जो कि वारण असी से ही चुनाव लड़ चुके हैं जो कि यूपी में कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष हैं वो भी वा जाते हैं तो शायद इस बात को आप भी छोड़ देंगे ठीक है वो उत्तर प्रदेश का यूवा नशेरी है यह बयान गलत है नहीं कहना चाहिए ठीक इससे उत्तर प्रदेश की बेज़ती हो गई चलिए माली आपकी बात अब आगे बढ़ते हैं यहां से आगे बढ़ते ह देश के लोगों को शर्म आती है कि हम हिंदुस्तान में पैदा हुए थे 20 माई 2015 सीयोल में दिया हुआ प्रदान मंत्री का बयान इससे साथी चोड़ी हो गई 56 हो गई आपकी यह मेरी हो गई किसकी हुई प्रदान मंत्री माफी मांगें कि आपने कहा कि पूरा देश कितना लोग है वो अपने पिछले जनम में कुछ उसने पाख किये थे जो वह हिंदुस्तानी पैदा हो गया वाँ पहली बात दूसरे बात कहता हूँ उत्तर प्रदेश गुंडो का प्रदेश है मेरे कान में दर्द होने लगा भारती जनता पार्टी के नेजाओं से ये सुनते सुनते सत्तरा से पहले यहां सिर्फ गुंडे रहते थे पक्र की बात है उत्तर प्रदेश के लोगों के लिए यही कहें तो आप सत्ता में आ गए क्या उत्तर प्रदेश में सिर्फ गुंडे रहते थे या अब गुंडे सारे खतम हो गए यह भारतिय जनता पाल्टी का नारा था रोज कहा इससे उत्तर प्रदेश के लोग गौरो आजिए उनका गौरो पढ़ गया और उनके गौरो ठीक ह जी यह हम नहीं कर रहें उत्तर परदेश की पहली दलित मुख्यमंत्री बहन मायावती ने कहा था कि चड़ गुंड़न की छाती पर लगाओ मोहर हाथी पर वह गुंड़न सब्द उन्होंने और उन्होंने के फाईयार दर्ज कराया था उन्होंने इस पेसिपिकली लिखा बाई भर्ट मैं सब्द बाइस सब्द बता रहा हूं कि सपाके गुंडों ने मेरे साथ गलत करने का और मेरी जान लेने का प्रयास किया था सपाके गुंडों ने यह एफाईयार की कोपी है उस पहन में आवाती ने लिखा था और इसके अलावा आदम गोडवी ने कहा है कि पक्के समाजवादी हैं तसकर हो या डकैत कितना असर है खादी के उजले लिबास में और उत्ते पर्देश के माफियाओ का देख लिजे मुखतार अंसारी हो अब नाम गिड़ा का सुरू करिए सब के सब का एक ही फिल से सारे सपोले निकलते हैं इबराहीम लोदी का भारत है और ऐसे सारे लोगों के लिए जगह नहीं मिलेगी छुपने की और दूसरी बात आज भारत वर्ष का जो मान सम्मान दुनिया में बढ़ा है आज कई कंट्री जाने के लिए आपको विजा नहीं लगाना पड़ता है वहां ओनराइबल विजा है कई हमारे साथ रूपीज में 27 देशा स्ट्रेट कर रहे हैं यह भारत का सम्मान मान अभीमान गर्व जो किस तरह से प्रदान में ने बढ़ाया है आने वाली तुम पर नाज करेगी हम असरों जबने मालूं चलिए जवाब ओके धनाजे जवाब जवाब जवारे मायावती के ऊपर आपती जनक शब् बलतकार जैसी बात कहने वाले आज की देट में मंत्री हैं आपके सरकार तारिक जी याद रखेगा दया शनकर साथ ने अपसे कुछी दिन पहले वो गेस्ट हाउस कांट की याद दिलाई थी उन्होंने टुटल पर भी दिलाई थी और बयान देकर भी दिलाई थी वही मैं इसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहता हूँ मंत्री बना दिया उससे त्र लीचों का प्रदान मंत्री ने कहा कि भारत में पायता हुए तो हम बधाकिस्मत है प्याइस के लोगों का जोरे बहां उत्तर परदेश में भुल्दे रहे ते भारत पुस्तर प्रदान मंत्री ने सीधे तौर पर आज इस बात को रखा उन्होंने कहा जो लोग उत्तर प्रदेश का अपमान कर रहे हैं उनकी जमान भी नहीं बचेगी निल बटे सन्नाटा असी की सीटे बीजेपी के खाते में जाने वाली है और निल बटे सन्नाटा जनता आपको देने है इसका जवाब देढ़े धे इस बात को आप देखें प्रधान मंत्री जी का घवराहट इनकी घवराहट विपक्छी के वह नेता हैं जिन से और आप बात कर रहें भी पोसकिका पेशवा स्तर जेंडिए और में जीन आप कह रहे हैं कि इनको zero आएगा 0 तो इनको आएगा zero कैसे इनको आएगा आप मुझे बताइए ये कैसे कैसे किस तरह के परधान मंतरी हैं और नेता है भारतीयंतापाटी कि कितना कितना सुर्थी कि बोलते हैं कि 400 सीट आएगा उसमें 370 के वल बीजेपी आएगी बाकित के वल उनको केवल 30 आदमी है यह जाए बात पर आ हमको यह बता दिए कि क्या यह उडिसा में उडिसा में नवीन पटनाय को हरा करा जाएंगे क्या रास्थान में 25 अगर मेंबर पार्लेमेंट का सीट है तो 26 आ जाएंगे गुजरात में इनको मैक्सिमम है तो कहां उसे पांच उनको और आजा जाएगा नया संभिधान बना देंगे अगर जब चौबिस खटम होगा तो अपना यह ताना साही वहां करेंगे अभी तो नहीं कर पाएंगे अभी तो इनको डर यह है कि 200 अगर 270 से पांच भी सीट अगर निकम आगे त और इनको भाहरायेंदा पाटी के अपने नेताओं से बात को आपकं पर बैट करता हूं अब आपको बताता हूं इस बात को कॉंग्रेस से इनको डर बात जैनकी है पाहर नेता के यह टर है और बोखलाहट कि परवक्ता एक उसमाजबादीे सांचा बिटभ शन наши मंतरी विदेश में गए और बोले कि यहां तो पैदा लेना भी सर्म की बात है और वो एक युवाओं की नोकरी खा गए युवाओं को क्या लिभी कर दिया उसको उनको सर्म नहीं आता है आई इनके भातेंता पार्टी और नेरेंदर मोधी का इसके पात जवाब नहीं है यह आपकी बात सुनके मुझे बड़ा अच्छा लगा कि मुझे ऐसा लगा 24 गंटे में जो कई बयान आगा है ना कॉंग्रेस पार्टी के नेता हों कि वो शायद आप देखकर नहीं आए आप ही की पार्टी के दिगज एहमाद पटेल उनके बेटे क्या कह रहे हैं दूसी को जवाब दिजिए जो को जवाब दिजिए में जवाब दिए कॉंग्रेस पार्टी में तो इस इंटा ही नहीं है कि अगर सरकार नहीं बनी या बनी तो राहूल गादी के लावा भाल रहोंगे फ़으면서ी का कई लिए कर रहे हैं और हम राम का नाम पूरे देश के भला के ऐ हमारे पार्टी नेताओं को ले जा रहें आप आगे आगे यही बात करेंगी अगर तो मतलब मतलब ने लेता हैं कि मेरे क्या समाने वाला है अपना पार्टी कार्टा करता हुआ वो मजबूत करते हो ना क्यों नहीं मजबूत करते हो लिए क्रियाच्षन मेरे मन में क्या है वो मुझे जानने दीजेना आप कैसे जाने जोती जी रुकिये ज़रा धना जी जल्दी से चाहिए लिए पिश्णुची के पास वहां रिमा जी कांग्रेस के विशेश दल होता था अब वो सेस हो गया आने वाले समय में उसके खोजने से नहीं मिलेंगे अब जी कांग्रेस अब जोती जी कह रहे हैं कि कहां से आगात तो गलत क्या करें आद्म हैं अपने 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 अवकाद से कहिसाब से बात करता है कि पूरी कैलकुलेशन कर ली लेगी अपनी पार्टी की कैलकुलेशन नहीं कि जोती जी नहीं लगता है कि प्रख़र प्रख़र रही है पहले आप फिर से उसी तरह हो जाएंगी आपको अंग्रेस की सरकार यह सटप भी कॉंग्रेस का है इस बात को याद लखे इसको नहीं बोलना चाहिए इसको नहीं बोलना चाहिए कि दूरदर्शन पर उन्होंने बात कई है तो मैं थोड़ा सा बता दू दूरदर्शन किसने बनवाया क्या बनवाया वो ठीक है जिसकी सरकार थी ना जो अजादी के बाद आए जाहिर तोर पर उसी वही बनवा सकता है कि कब ऑल इंडिया रेड में क्या-क्या होता था सर वह मत मुझसे याद दिलवाई है वह याद करूंगी तो बहुत सारी ऐसी बाते याद आ जाएंगी दूरदर्शन पर जो की मतलब बताने अशार ठीक नहीं है नैशनल चैनल पर बैट करके उस वह मैं आपको अलग से बताऊंगी किस चैनल में किस जोती जी हो गया अब सुधिये सुनिये रीवा जी किसोर् कुमार के गाने सुनाये जाएं कि नहीं सुनाये जाएं मजौरी सुल्तान पूरय नेहरुकों कहा ऍल जाल लोटाइब कोकर्म ने कावर कोड़ी है और जोती जी को अज उतना भी मैसर नहीं जितने की सीटें यह छोड़ दिया करते सायोग्यों के लिए आज पंजाब में दिली में देख लिजिए आपके ताप से और संताप से दो दो पर्दे साथ से गाव है और उसके सामने जहां पडूरा लेकर बता दिए तो किसको किसे नहीं बोले की बात आई है तो मैं विश्णु जी का रूख कर ले क्यों विश्णु जी एक में बट जो कोई किसी के बीच में नहीं बोलेगा सब अपनी अपनी बारी में बोलेंगे विश्णु जी का रुक करती हूं मैं विश्णु जी दिली में लग रहा है कि हो जाएगा गडवन नहारा कि भरुच में तो एहमद पटेल के बेटे उन्होंने काफी कुछ कह दिया और वो कह र पर्टी को तो देश में सुनामी आजाएगी कैसी सुनामी आने वाली है देश में जो इमादार वर्व है और जो जानता है कि हमारी सब्ता हमारी आपसे इस प्रहां कहां से आई है कि आप तो छोड़ो ऑलाइंस या जेल में देंगे कोई सोर्स है इसका क्या सब्सक्राइब हो गया सब जगह बिलकुल हो तो भारुच भारुच को लेका क्या डिसाइड हुआ सब्सक्राइब हो गया जो बात के लगए यह बात है Спodou लेकिन एक whishlau جी आ रही है यह बात नहीं के केजरी वाल गिरफ्तार होंगे केजरी वाल गिरफ्तार होंगे केजरी वाल प्रफान मंत्री को भी बाद आज उन्हों पर आपको याद किया तो प्रधान मंत्री को भी भगवान राम की बाद आज उन्हों प्रफान मंत्री को भगवान राम से इतनी नफरत है क्योंकि आयोद्या का विकास और काशी का विकास का विकास कॉंग्रेस पार्टी से पच नहीं रहा है अब जाब दीजिए राम को लेकर एक तो वहां ना जाना पहले तो राम मंदिर के उद्गाटन पर और उसके बाद इस दूसरे के लिए एक दूसरे के लिए मत बोलिये ना जोती जी के पेवल है इस पर जवाब देने के लिए अरे ठीक है विश्नु जी आपने बहुत अर्विन केजविवाल ने तो हनुमान 40 अगा पार्ट भी करवाया आते हैं ना रुकिये का देवलोप्लाप्ट करते हैं यह के साथ एक free लिए प्रिन ओधा के साथ पर hoang WordPress देवलोपंट मोटन ऐनक। कि अधा के साथ पहुआ फिरी यहीं development model है आपका नियुदर है और शिंग्षा की आदम ने धंदा सिराम ना सिर्वार्ब्स करने वाद था कियो से अरुदर कोई नियुक्त बात कोई हो सकती है क्या मेरा सवाल जोती जी से है अब मेरा सवाल जोती जी को जवाब देने जिए आपने कॉंग्रेस पार्टी और आपके बीच इतरा अच्छा गडबंदन हो गया कि उनके टॉम में आप ही बोल रहे हैं तो जरा उनकी टर्ण पर उनी को बोलने दीजे जोती जवाब देंगे राम स कर देन दिखावा करती है ब्हक्त होने का यह उनका है आप का राम नाम नम लेते हैं बोट के लिए बोट के समय की देखिए आप हमसे पूष्थी हैं आपको तो पता है कि पंधरह ता जब 22 तारीक व एकषि जब भी था यह हमारा उसके पहले हमारे उत्तर पॉल पर से कितने नेता गए और हमारे कॉवर से किटना नेता जा रहे हैं मिल रहुल गांदी को प्रणाम के चंदल लगाये और मोदी जी तो फोटो खिचवा के चारों तरफ बाढ़ते हैं और राहूल गांदी के तो उनके फोटो को चुपा के रख लेते हैं यह से तो आपके प्रधान मंत्री हमारे हैं वह अपना फोटो करते हैं लोग को दिखाते हैं अब हमको तो यह बताइए ना कि आप राश्पति को क्यों नहीं आने दिए अमित्सा क्यों नहीं गए और नेता क्यों नहीं गए आप बताइए ना हमारा तो जम्मन करेगा जाएंगे हमको जब राम भगवान बुलाएंगे तो हम जाएंगे क्योंकि हमारी आस्था की बात है लेकिन इनका तो भोट वाला बात था अब तो इनका भोट कर जाएगा निम तरह कि इसलिए कहा जा रहा है कि मोदी जी की जो गारेंटी नौकरी की थी जो किसानों की डवल आए तने वरिश प्रवक्ता और नेता है को रही है और आपको राम नाम पर फसाए जा रहा है जोती जी आप इतने वरिश प्रवक्ता और वरिश नेता है पार्टी के आपने अगर आयोध्या के बारे में आप गए नई वहां तो कम से कम पता कर लेते कि डेवलप्मेंट के नाम पर कितने लोगों को नौकरी मिली और आयोध्या का जो काया कल्प हुआ उसमें कितने अरे बाद दा रटी वर्स पर हिरोजारी पेंटालीस वर्स के आज हाई-गही दाटा की बात कर रहे हैं हम तो इसमा न copак in का रिखाई vaat зp आपको मेरे डेटा पर विश्वास नहीं है उन से सुन लीजिए दनाजा गिरीजी से आप पर विश्वास है फिर तारी जी जवाब देगे ओके भारते अंता पार्टी पर कैसे विश्वास होगा क्या बात कर रहें आप डेटा पर तो विश्वास होगा जब 10 साल में जितने आप पर रेल्मेंस्टेशन का काने काल पुआ इस पर विश्वास होगा जी रीमा जी रीमा जी जोती जी मैं आपके बीच में नहीं बोलता हूं और आप से सभेता की उमिद रखता हूं आप सुप्रीम कोड को लोयर है थोड़ा सी सभेता दिखाएंगे पर देखते हैं ना फीड़ देखते हैं कि कौन कितने पेशन के साथ बात करता है तो अच्छा लगेगा कि सब के सब के लिए और दर्शक एक ही बात बोलें दनाजेगरी अपने टर्म में सब बोलेंगे रिमा जी मैं जोती जी को जानता हूं यह वरिस्ट भी है और सिस्ट भी है लेकिन राहूल गांधी का सर कभी-कभी इन पर पढ़ जाता बैर रही बात राम फीडरोधीयों के रोम रोम को पहचानती है उट कांग्रेस को भी जानती है जिसने फिडेविट करके राम को कालप पनिक बताया था उस Congress को इस देश की जनता भली भाती जानती है और पहुत לא कर रहे तो थी पिशान सकतर में लिखा था हमम्नी बनधेर मंदिर बर्वाएंगे दारां 370 हिटा यह कर एंगे और करने रहे हैं लोग ने लिखा था और इस काम के लिए वोट दिया है तारिक जी बुलावा तो अभी तक अखिलेश यादव को भी नहीं तो कहा था कि हम इसलिए अभी नहीं जा रहें जैसे ही भगवान राम मुझे बुलाएंगे मुझे न्योता देंगे तो मैं जाओंगा त इसलिए सवालों के दायरे में खड़े होते हैं सब लोग तारिक जी नहीं जाएंगे वो चल्दी ही जाएंगे और उनका कारिक्रम जल्दी लगेगा और परिबार के साथ जाएंगे और भगवान राम सबके और जब बुलावा आएगा तो बिल्कुल जाएंगे इसमें और ये बड़ी spiritual चीज है हर आदमी का भगवान के साथ अपना एक मन का connection होता है मुझे लगता है वो मन का connection जब बुलाएगा तो जाएंगे लेकिन आद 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 आपको नहीं लगता कि उत्तर प्रदेश में राम चुनाव में अगर किसी की शादी में किसी ने बुलाया एक तरिकी का connection है और हम नहीं जा रहे हैं इसका मतलब हम उसका विरोध कर रहे हैं सुप्रिम कोड के order का किसी ने विरोध किया किसी मुसल्मान ने विरोध किया या भेज जी ने तो सबके लिए सबने सर सम्मती से उस आस्था नहीं है की भगवान हिंदू हो बिलकुल जाओं बहुन नहीं है यूझा क्नक को यहीं कि जवाब देंगे यह नहीं मैं देखे जिस दिन इस बात विराम पुलिस टॉप लग जाएगा अकलेश जी का बहुत ही जल्दी अयोध्या का प्रोग्राम लगने वाला है परिवार के साथ जाएंगे मैं कह रहा हूं ना पर क्योंकि मैं तो प्रवक्ता हूं हम लोगों को पता रहता है परिवार के साथ जाएंगे और बहुत जाएंगे तो एक तरीके से समाजवादी पार्टी का रियक्शन तो खत्म हुआ इस मुद्दे पर कि वह जल्दी जाएंगे तो इसका मनलब कॉंग्रेस पार्टी ही अब वह पार्टी बची है जिसके बारे में प्रधानमंद्री ने बात कही कि कॉंग्रेस को क्यों भगवान राम लला से न यह अन्हों है भगवान राम के सामने पर सुराम को खळा करने खी हूण के उन्होंने कहा सिके तो आब अखिलेस की स्धिती कि देख लिजिये ही और कांग्रेस की इसी हो गई है कि आप कॉंग्रेस अपने आप को आज ये बान रही है कि उराजनिती किरेस में ही नहीं, 17 सीट, एक रिजिनल पार्टी 17 सीट देख करें कि आना है तो जाना तो जाओ, मैं ममता पनार जी कहा दे रही है कि तुम 2 सीट से ज्यादा के लायक नहीं हो, केजरिवाल जिसने कॉंग्र कॉंग्रेस के लिए कोई उपनाम, कोई संग्या सर्वनाम छोड़ा है कोग्रेस के लिए, उन्होंनों सुनिया गांधी तो जल जानी के खकालत की है, अब इससे आगे बढ़ते हैं, जोती जी, चौथी और अंतिम बात, जिस पर आज बात करनी बहुत जरूरी है, क्योंकि जाहूर गांधी जहां जहां जा रहे हैं, वो हर किसी से पूछ रहे हैं कि तुम्हारी जाती के है, तुम्हारी जाती के है, पत्रकार को पिटवा देते हैं, उसके मालिक की जाती पूछ कर, पत्रकार मतलब जो कवर करने के लिए आपकी यात्रा को गए, उनकी पिटा ही हो सिर्विस लिए क्योंकि उसका मालिक दलित नहीं है वोबीस नहीं है तो कहा कि देश को जाती के अधार पर बाट रहे हैं ये लोग जब कि हमारे लिए गरीब गरीब है लेकिन इनके लिए दलित दलित है गरीब की जाती पूछते हैं और जाती पूछ पूछ कर देश में देश को तोड़ने की कगार पर लेकर जा रहा है तो क्यों देश को तोड़न क्वारमेंट है मिठी की एक पत्रकार ने उससे सवाल क्या कर दिया उसकी नौकरी निकल वादी और यह बोलके कि तुम्हारा बॉस कौन है तुम्हारा मालिक कौन है हम अभी तुम्हारी खबर लेंगे तो आप इनकी क्या बात करते हैं चलिए दूसरी बात पर आईए जब एक बार नहीं कितने बार बोलकर भोट मांगते हैं और एक बार तो 2015 में भागवत जी को ये इस तरह के ब्यान जातिकत ब्यान देकर उनको नुक्सान भी सहना पड़ा था ये भी आद होगा आपको लेकिन सवाल क्या है सवाल ये है कि अगर इस देश में राहूर गांदी कहते हैं कि इहां जंशंख्या का गिंती होना चाहिए तो क्या गलत कहते हैं अगर वो कहते हैं कि कोई खास सम्झ psychologist के लोग गरीब हैं उनको भी बराबर आम लोगों की तरह होना चाहिए उनको भी नरेद्र मोधी के जो बाकि दोस्त लोग क्रोंने चैपिटलू उनके बराबर Trevor उनके बराबर उनको लोन मिलना चाहिए तो क्या गलत है भाई अगर वह भूखए हैं उनके उनकी गिंती हो जाए उनको भी बराबर लोन लडवाने की कोशिश क्वो λए आपस में लोगों को जाती के बारे में न्या-यात्रा पूछ कर ये जाती के बारे में राहुल गांदी भी तो कोई जाती पूछ सकता है ना पिर कि आपकी क्या जाती उनके परिवार के बारे में तो मोधी जी ने इतनी बाते कह दी है कि जिसका लोगों के मन में इतनी घ्रिना हो गई है उनके प्रती कि 24 में समझ में आजा जाए तारिक खान पिर आ रहे हूं दोरों के बाद आपके पास है नहीं आपको एकना बात बता दीजिए कि क्या नरे निर्मोदी जन संक्या कि गिंती जो सवाल था उस पर आती हूं कि यहां सिर्फ चार जाते हैं गरीब किसान महिला और युवा आपको वह भी आद दिया रहा हूं महिलाओं को इस तरह कम बताके ना थाइंक यू वेरी मच चार जाते हैं फिर यह क्या जरूवत पर गई कहने की कि हमने आटाइस ओबीसी मंत्री बना दिया फिर यह जरूवत क्यों पर गई कि हमने एस्टी समाज का प्रेसिडेंट बना दिया क्योंकि सावान पूछा गया था प्रदेशम में यादों को बना दिया उत्तर को बना दिया और उत्तर पूछे जरूवत इस बाप का धिन्दोरा भारती जग्टापाइटी को पितने की क्या जरूवत है आप जाती की बात कर सकते हैं और आप पिर कह सकते हैं कि वो गरीब है और उसकी जाती भी है हम नहीं कर सकते हैं जवाब सुन लिए आप दोनों की ही बात का जवाब धनाजगिरी रीमा जी राष्ट कभी दिनकर ने कहा है कि सिर्पे कुल का छत्र लिये भीतर का लेके काले जरा नहीं सर्माते जगत में जाती पूछने वाले यह राहूल गांधी के उपर पिलकुल सठीक बैठता है सिर्पे कुल का छत्र है इसलिए राष्ट गांधी कुस लोग सुन रहा है देश में यह राष्ट गांधी जीस तरह से मनरंजन करते हैं फिर नहीं इस देश का करना दोनों दो बाते हैं प्रधान मंत्री जी चुकी एक गरीब परिवार से आते हैं और पिछड़े समाज का प्रतिनित्तों करते हैं तो देश का पिछड़ा पिछड़ा नहीं कॉंग्रेस और वैसे लोग जो पिछड़ों को पाव पोच समझते थे उनके लिए होस में आने का समय है कि अब जाती है उन्माद की बात नहीं होगी जाती है उत्तान की बात होगी दुनिया में जित्रे भी विचारक हुए उनके विचारों का मूल मंत्र प्रधान मंत्री सारगर्विच सब्दों में दिया सबका साथ सबका विकार तारिक जी सवाल मेरा आपी से है कम से कम समाजवादी पार्टी की जो अभी लिस्ट राई है तीन उसके बाद समाजवादी पार्टी को तो यह पीडिये और तमाम नारा देने की अफशाए जरूरत नहीं है क्यों तरह से परिवार्वाद दिखाई दे रहा है पूरे परिवार के लोगों को टिक्टे दी गई है उसके अलावा जो नंबर दो पर आया उसमें अफजाल अंसारी का नाम आता है तो कम से कम यह तमाम जो चीजे है वह तो सोचने वाली बात थी ना कि पीडिये की बात कर रहे ह कुछ और दिख रहा है सारा जो टिकट है वो पीडिये के अब से बैकवर्ड उसमें जादा से जादा है जो आरक्षिट सीट है महां से तो अपने आप ही आगया दलित को तो इतनी सीट हमको देनी देनी और मैं हमने अगर कहा कि हम पीडिये की लडाई लडनी की बात कर रहे हम यह नहीं करें हैं पीडिये को टिकट देंगे तो हम किसी को देंगे मगर लडाई अखलेश जी के नेतरित में पीडिये की लड़ेंगे पिछला अदलित अल्प संकत अभी प्रधान मंतरी को बैकवर्ड बता दिया प्रधान मंतरी ने जब आचारी जाता है अरे अपने प्रधान मंतरी की बात तो मानो क्यों बैकवर्ड कह रहें प्रधान मंतरी की जातियों के ने चाहते हैं और जाती जगलना से बचना भी चाहते हैं इसलिए है सकतर जोती आपको नहीं लगता कि जिस तरह के के बयान राहूल गांदी देते हैं कही न कई पार्टी उससे बैकवर्ड पर आती है चाहे हैं यहीं नसेरी वाला अब काशी में तो जब भी कॉँद्ध कांगरेश पार्टी जाएगी या कॉँद्ध करेगी तो हर यूबा यही सवाल पूँछेगा ना कि क्या आम नसेरी हैं या फिर कि जिस तरह यूभकों क पूँछ पूछ पूछ कर सिर्ष एक तरीके से कहा जा रहा है रहा है बताए आप 수 सी धाली ते आने आप कौनसी जाती से आते हैं आपकी जाती क्या है तो थिस तरीक चार्श पार्ट इस इसी से अभी तक बैक फुट पर आईansen देश वास्यों की सबसे वड़ी समस्या बीजेपी और मोदी है इस बात को आप समझ लिए आप भले ही राहूल गांदी जी के वारे में जो कहें चार बार के मेंबर ऑफ पारल्यामेंट हैं वो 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 इस देश में करीबों की इवाओं की महिलाओं की जो सवाल को अगर सुन रहे हैं अपनी बात नहीं कह रहे हैं उनकी बात सुन रहे हैं तो वही एक नेता है आप जो बार बार अभी ये बोल रहे थे क्या नाम है गिरी जी बता रहे थे कि दुविधा में किसको क्या मिला दुविधा में कॉंग्रेस को राम और हनुमान मिला वैसना देवी मिले काल कर दे रहे हैं और बिना बताया पैसा निकाल ले रहे हैं यह तो आपको सुप्रीम कोट ने भी बता दिया इस बात को आप समझ लिजे आप ने जो बात कहा और जहां तक बात कह रहे हैं मैं पूसता हूं क्या देश ये नहीं बोलेगा कि जो परधान मंत्री बिदेश्ट में बिदेश में जाके बोले कि यहां जनम लेना इस देश में सर्म की बात है तो उससे उसको सोचने के पहले पढ़ार मंत्री के बारे में सोचेगारी माजी आप इस बात को समझ यह इस बार 2024 के एलेक्शन में बीजेपी का सफाया हो जाएगा और बीजेपी के नेता ही करेंग सफाया होगा तो कितनी सीट आएंगी सौ से नीचे आएंगे बीजेपी को और आपको 272 से उपर आएंगे मतला पूरे गड़बंदन को पूरे गड़बंदन को साड़े 300 अभी गड़बंदन में है कौन-कौन वो तो बता दीजिए अभी सरफ दोई पार्टियों के नाम ल कि इतनी खुछी है आपको हमारी खुछी सपा के साथ हुई इसका खुछी तो आपको आपके चेहरे पर दिखा हमारा पर आर जेवी के साथ हुआ तो आपको लग़ रहा है ना की राष्षाल में 50 पार्लियमेंट सीट है वो 26 नहीं रह सकते या तो 25 लाएंगे या तो 20 पर कोई बात नहीं वह बात हो जाएगी हमारे लाइंस की बात हो जाएगी इसमें इस्टूडियो में आपको बतानी क्या जूरत है आप मुझे बहुत खुशी हो रही है इसलिए मेरा फ़र्ज बनता है इस खुशी को आपसे पूछू कि क्या हो रहा है सब बाता है क्योंकि इन्हों ने यह नहीं कहा कि यह 543 में 600 बात आप संजें नहीं तो बीजेपी तो हमेशा कहती है कि एक विपश होना चाहिए इसलिए प्रक्ष के पार्ट बीजेपी तेहीं हो जन्ता को चूज कर लेती है पार्टियों को आज कल जन्ता को बरगलाया नहीं जा सकता जोती जी तो जन्ता जिसको चुन रही है सब्सक्राइब कर लिए इस बात का जवाब नहीं मिला अभी तक अधिवासी जब राश्पती बन रही थी महिला तो क्यों उनको आपोस किया गया यह भी तो सवाल पूछा गया फिर चलिए तारिक जी मैं मैं यह कह रहा हूं कि आप एक तरफ कहते हैं विपक्ष मजबूत होना चाहिए तो निल बटे सर्णाटा है क्यों जीरो सीट के साथ जीत कर विपक्ष लोग समझ जाएगा क्या कैसे जाएगा आप तो निल बटे सर्णाटा उनको बता रहे हैं तो विपक्ष तो तभी रहेगा जब कुछ लीटे उत्तर प्रदेश में और यह बात जब कहीं और जाएगे तो निल बटे सर्णाटा पूरे इंदुस्तान के लिए है तो आप तो विपक्ष चाहते ही नहीं है ठीक है वि लोग तंत्र में जन्ता की पहचान करना सीखिए मेरे खाल से हर दल को सीखनी पड़ेगी कि जन्ता को ना ठुक रहे हैं चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी खास में मान आज पांच की पंचायत में आसा जुड़े और इसलिए जब बात जन्ता के मेंडेट की आती ह है तो जाहिर तोर पर इसकी भी आती है कि किसको कितनी सीटे मिलेंगी और इस बार 2024 के चुनाव में जो चुनौती है उससे कौन पार पापाएगा ये पिटारा भी जन्ता के पास ही है वो जब खुलेगा तो सब कुछ साफ हो जाएगा चलिए आज पांच की पंचायत में इ झाहिए